नमस्कार, HAR HAR MAHADEV, जय भोलेनाथ। आप सभी का स्वागत है आपके खुद के YouTube channel पर जिसका नाम है Chacha ke Facts. मेरा नाम नितिन है। मैं यहाँ से फैक्ट्स, ईश्वर से जुड़े चमत्कार, रोचक पौराणिक कथाएं और तीसरी शक्ति जिन्हें आप लोग भूत प्रेत आत्मा बोलते हैं, उनसे हुए प्रकोप के बारे में बात करता हूँ। कहानी के माध्यम से समझाता बताता हूँ। अगर आपके पास भी कोई ऐसा अनुभव है जो आप चाहते हो कि हम यहाँ से सभी लोगों के लिए लेकर आएँ, तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हो, मेल कर सकते हो, फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप या यहाँ पर कमेंट सेक्शन में। थोड़ा वक्त लगता है लेकिन हर किसी के साथ बातचीत होती है। आज जो मैं आपके लिए कहानी लेकर आया हूँ, इस कहानी में आपको एक कमाल की बात जानने को मिलेगी कि क्यों राम जी की वजह से, क्यों राम जी की वजह से महादेव को झूठ बोलना पड़ा या अपना अस्तित्व छुपाना पड़ा, कुछ भी कह सकते हो आप। और प्लीज़ कहानी को पूरे मन से सुनिएगा और इसका ना ये मतलब हो सकता है, वो मतलब हो सकता है, तू है ना ऐसे, तूने वैसे, तो ये मत करिएगा प्लीज़। मैं स्टार्टिंग में बोल रहा हूँ, ठीक है। और भोले बाबा से बहुत प्यार करता हूँ। कहानी इधर की उधर करके मसाला लगा के ऐसा कोई ये कुछ नहीं आता मुझे। पहला इंट्रो, फिर उसके बाद आकर शुरू करता हूँ। जय भोले बाबा। एक समय की बात है, कैलाश पर्वत पर माँ पार्वती और भोलेनाथ एक साथ बैठे हुए थे। कुछ बातें चल रही थी, तभी पार्वती माँ ने कहा कि भोले बाबा आप एक बात बताइए, क्या कभी अभी तक आपने झूठ बोला है या कुछ चोरी करी है, या ये भी कह सकती हूँ कि अपने अस्तित्व को छुपा कर अपने मन की करनी चाहिए? भोले बाबा ने कहा हाँ, मैंने ऐसा किया है। अब पार्वती माँ ने जैसे ये बात सुनी, वो कहती है कि आपको ज़रूरत क्या पड़ गई कि आपने झूठ बोला या आप अपना अस्तित्व छुपाए या आप चोरी छुपके, क्या ज़रूरत हुई थी मुझे बताओगे? भोले बाबा ने कहा कि ये किस्सा राम जी के साथ जुड़ा हुआ है और राम जी को भी पता है, मुझे भी पता है और काक भुशुंडी को भी पता है। उन्होंने कहा ज़रा माजरा क्या है बताएंगे? तो यहाँ महादेव ने कहा कि ठीक है पार्वती, मैं तुम्हारे को सारी बात बताता हूँ। ये उस वक्त की बात है जब हमारे प्रिय मेरे इष्ट राम का जन्म हुआ था। उन्होंने कहा ठीक। उसके बाद कह रहे जब उनका जन्म हुआ तो हर कोई उनसे ये मानो कि मिलना चाह रहा था, दर्शन करना चाह रहा था, राम जी को एक बार देखना चाह रहा था। उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल ठीक कहा आपने, लेकिन मैं जा नहीं पा रहा था क्योंकि मैं अगर इस रूप में जाता तो वहाँ समस्या हो जाती, भगदड़ सी मच जाती और कोई मुझे पहचानता, कोई मुझे बहरूपिया समझता, तुम भी जानती हो। उन्होंने कहा हाँ आपने ठीक कहा। फिर तो उसके बाद मेरे दिमाग में एक तरकीब आई, एक आइडिया आया। माँ पार्वती ने कहा ज़रा विस्तार से समझाइए, और आपके इस प्रोग्राम में, आपके इस कार्यक्रम में आपका साथ कौन दे रहा था? उन्होंने कहा मैं बताता हूँ, एक मेरे प्रिय हैं, मेरे प्रिय भक्त कह लो आप, उन्हें एक तरह से सलाहकार कह लो, एक तरह से उनसे जिसे कहते हैं ना कि चंचल भक्त शायद ही कोई और होगा, और उन्होंने मेरी इस ऐसी स्थिति में साथ दिया है जो कि कोई और साथ नहीं था, इसीलिए मुझे वो बहुत ज़्यादा प्रिय भी हैं। पार्वती माँ ने कहा कहीं आप काक भूषंडी के बारे में तो बात नहीं कर रहे? महादेव मुस्कुराए, उन्होंने कहा ठीक पहचाना, मैं काक के बारे में ही बोल रहा था। काक भूषंडी और मैं, हम दोनों ने एक तरह से तरकीब बनाई कि हमको राम जी से मिलने उनके महल जाना है। अब मिलें तो मिले कैसे? तो मैंने और काक भूषंडी ने योजना बनानी शुरू कर दी। अब काक ने यह कहा कि क्यों ना महादेव हम इंसानी रूप बनाकर चलें, क्योंकि इस रूप में आप जाओगे और इस रूप में मैं जाऊंगा तो मुझे तो पत्थर मार मार के लोग भगा देंगे और आपको बहरूपिया समझेंगे। तो इन्होंने साधारण सा इंसानी रूप बना लिया दोनों ने, महादेव और काकभूषणी दोनों इंसानी रूप में आ गए और चल दिए राम जी के दर्शन करने। गेट पर ही इन्हें रोक दिया गया, कहाँ घुस रहे हो, कौन हो? उन्होंने कहा कि वो हम ये हमारे प्रभु, हमारे राजकुमार, हमारे राम जी से मिलने आए हैं। तो जो द्वारपाल था ना, उसने ये कह दिया कि अभी वक्त नहीं है, जैसे ही राजा जी का आदेश होगा सभी के सामने राम जी ज़रूर आएंगे, ठीक है, अभी नहीं मिल सकते। अरे बस हम दो एक सेकंड में देखकर चले जाएंगे, बस हम प्रभु को एक बार देखना चाहते हैं। नहीं, आप ऐसे नहीं जा सकते, चलो यहाँ से। भोलेनाथ ने भी कहा देखिए हम बहुत दूर से आए हैं और एक बार हम लल्ला को देख लें, फिर उसके बाद हम चले जाएंगे। उन्होंने कहा लल्ला आपको बता दिया ना कि अभी नहीं दिखाया जाएगा, और ये जो आपके साथ है ये बार बार कूद कूद के क्या देख रहा है, यहाँ क्या बाहर बैठे हैं राम जी, लल्ला अंदर हैं, तो इनसे कहो कि ये कूदना बंद करे, बार बार कूदे जा रहे हैं, कूदे जा रहे हैं। अब ये काक भुजंडी ये तो भूल गए हैं कि इंसानी रूप हूँ, ये तो सोच रहे हैं कि मैं अभी उड़ कर देख लूँगा। भोले बाबा ने काक भुशुंडी का हाथ पकड़ लिया और ज़मीन पर बैठा दिया। एक मिनट नीचे बैठे रहो, हाँ हाँ अभी बैठे रहो, बात कर रहे हैं ना, तो हम कब मिल सकते हैं? नहीं, आप नहीं मिल सकते। ये क्या बात हुई भाई, हमारे राजकुमार हैं, प्रजा है, हम उनसे एक बार मिलना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। तो द्वारपाल ने कहा कि अभी कुछ दिन में बहुत बड़ा यज्ञ होने वाला है, हवन होने वाला है, तो सभी को बुलाया जाएगा, सभी के समक्ष राम जी आएंगे, आप मिल सकते हैं, लेकिन ऐसे एक एक करके नहीं, अनुमति नहीं है, ये राजमहल है, आप नहीं मिल सकते। भाई उसकी भी गलती नहीं है, भाई वो द्वारपाल है, उसको ये आदेश मिला है कि नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये वो दौर था कि वहाँ पर राक्षस प्रजाति भी किसी तरह से महल में प्रवेश कर सकती है।
राम जी को नुकसान पहुंचाने के लिए। इसीलिए वो जो गेट कीपर है, जो बॉडीगार्ड है, जो अंगरक्षक है राम जी का, उसने मना कर दिया, नहीं आओगे अंदर, मना तो मना। अब दोनों मायूस हो गए, लेकिन महादेव थोड़े थोड़े गुस्से में आ रहे थे। तभी काकभूषणी ने कहा, अरे सुनिए प्रभु, एक मिनट मेरी बात सुनिए। तो द्वारपाल ने कहा कि आपने इन्हें प्रभु क्यों बोला? तुम दोनों मानव जाति हो और मानव की तरह दिख रहे हो, ये प्रभु क्या हो रहा है? नहीं नहीं, मैं इन्हें प्रभु बोलता हूँ, इनका नाम ही प्रभु है। और उसने कहा अच्छा, ये कैसा नाम रखा है? तो महादेव ने कहा मेरी मर्जी, मेरा नाम मैं रखूं, कैसे भी रखूं, तुम्हें क्या? उन्होंने नहीं नहीं आप गुस्सा ना होइए, कोई बात नहीं, वैसे नाम बड़ा अजीब सा है। महादेव ने कहा तुम्हारा नाम क्या है? उसने नाम बताया। महादेव ने कहा यह भी अजीब नाम है। अब काकभूषणी ने कहा अरे प्रभु चलो, आप अगर थोड़े से भी क्रोध में आ गए तो संसार खत्म हो जाएगा, आप चलो। अब महादेव चल दिए आगे। एक पेड़ के नीचे दोनों बैठे हैं, दोनों एक और योजना बना रहे हैं कि ये वाली योजना तो सफल नहीं हुई, अब क्या करें, कुछ तो करना पड़ेगा और मैं मिल के रहूँगा। भोले बाबा ने कहा मुझे तो दर्शन करने हैं और हवन से पहले, यज्ञ से पहले, सबके सामने आने से पहले मुझे राम जी को देखना है। उन्होंने कहा नहीं ठीक है, लेकिन प्रभु अब करें क्या, हमारा ये इंसानी रूप लोगों को समझ नहीं आया। एक काम करता हूँ, लोगों को और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है, मदारी आता है और उसके साथ बहुत सारे और भी खेल खिलौने भी होते हैं, अब कुछ कमाल करते हैं, मैं मदारी बनता हूँ। उन्होंने कहा, काकभूषणी ने, हाँ वैसे जो जो सामान चाहिए होता है वो सभी आपके पास है। महादेव ने कहा मतलब क्या है तुम्हारा कहने का? करे नहीं, मदारी के पास डमरू होता है, डमरू आप वैसे भी रखते हो। तो भोले बाबा ने कहा लेकिन मदारी के गले में सांप नहीं होता। कहते हाँ, तो लेकिन जो आपकी वेशभूषा है वो <laughs> आप। महादेव ने कहा मतलब? करे प्रभु आप बार बार ये थोड़ा सा ये जो क्रोधित होने लग जाते हो ना, ये थोड़ा सा नियंत्रण में रख लो, क्योंकि ये सारा महल, प्रजा, पूरा सब कुछ एकदम, आप थोड़ा सा क्रोध पर नियंत्रण रखो। महादेव ने कहा कि मुझे राम जी से मिलना है और इस वजह से, बाकी सारी परिस्थितियों की वजह से मुझे गुस्सा आ रहा है, वरना मैं क्यों गुस्से में आऊँगा, मुझे तो राम जी से मिलना है, बात खत्म। उन्होंने कहा ठीक है, आप बन जाओ मदारी। भोले बाबा ने कहा सही है, अब वहाँ महल के सामने मैं बजाऊंगा डमरू, तू गाएगा। मैं क्या करूँगा? अरे तू गाएगा। अरे मैं काक, अरे आप समझे नहीं भोले बाबा, मैं कौआ, कौए से गाना गवाओगे आप? भोले बाबा ने कहा अरे तू निश्चिंत रह, राम जी के लिए तू गाना गा रहा है, उनके पास पहुंचने के लिए तू गाना गा रहा है, तो ऐसे में बेसुरे कौए भी सुरीले लगेंगे, सबको मधुर संगीत सुनाई देगा, तू निश्चिंत रह, मैं हूं तेरे साथ। जब मैं डमरू बजा रहा हूं तो तू बेसुरा कैसे हो जाएगा?
ठीक है जी, जब प्रभु कह रहे हैं तो कर देता हूँ ये काम। अब आप सोच के देखिए, अगर बाई चांस आपके घर के बाहर आकर कौवा गाना गाने लगे तो कुछ अजीब सा नहीं हो जाएगा। अब इन्होंने दोनों ने फिर से ये योजना बनाई और पहुंच गए महल के बाहर और डम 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 डम, ओहो, भोले बाबा ने क्या डमरू बजाना शुरू करा। पब्लिक ऐसी इकट्ठी हो गई, ये मानो कि पूरी की पूरी प्रजा सब वहीं आ गई है। जब भोले बाबा डमरू बजा रहे हैं तो घर पर रुकेगा कौन? उनके तो डमरू बजाने की जो स्टाइल थी या वो आवाज़ थी या उससे निकलने वाली शक्ति जो थी वो हर किसी को खींच कर ला रही थी। लेकिन हाँ, महादेव ने एक तरह से ये कसम भी खा रखी थी कि मैं महादेव बनकर नहीं मिलूंगा, तो वरना उन्हें कितनी देर लगती मिलने में। अपने अस्तित्व को छुपाकर मिलना चाह रहे थे, एक बार राम जी को देखना चाह रहे थे, एक बार राम जी को गोदी में लेना चाह रहे थे। अब जब ये डमरू बजा रहे हैं और ये काकभूषणी गाना गा रहा है, नाच रहा है, तभी द्वारपाल आ गया। एक मिनट बंद करो ये सब। और डम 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 डम, अरे बंद करो, डम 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 डम, अरे बंद कर दो, एक मिनट, मुझे नौकरी से निकाल देंगे राजा जी, एक मिनट बंद कर दो। भोले बाबा ने एकदम डमरू रोक दिया। अब क्या हुआ? कहते आप ये खेल वगैरह यहाँ नहीं दिखा सकते महल के सामने। अरे आप कैसे आप द्वारपाल हो? अरे सुना है कि यहाँ एक बच्चे का जन्म हुआ है कल, और फटाफट उसे ले आओ बाहर और देखो हम क्या उसे कमाल दिखा रहे हैं। और ये देखो, ये जो मेरे साथ है ये बहुत अच्छी कलाबाजी खाता है, नाचेगा, गा रहा है, देखो। उन्होंने कहा नहीं, ये जो भी है आप निकलो यहाँ से। पूरे गांव ने तालियां बजाई हैं, लेकिन ये द्वारपाल अंदर नहीं जाने दे रहा। भोले बाबा उनकी तालियों की तरफ तो देख ही नहीं रहे, वो सुन भी नहीं रहे, क्योंकि आपको भी पता है भोले बाबा किस लिए आए हैं। काकभूषणी ने कहा कि प्रभु एक काम करते हैं, चलते हैं, ये वाली योजना भी असफल रही, हो नहीं पा रहा कुछ भी। भोले बाबा ने फिर से डमरू बजाना शुरू करा। अब काकभूषणी को कह रहे हैं कि गाना गाओ। उन्होंने कहा मना तो कर दिया, अरे गाना गाओ। उसने गाना शुरू करा। तभी द्वारपाल ने कहा कि अगर तुम्हारी समझ नहीं आ रही तो हमारे पास बहुत बड़े बड़े डंडे भी रखे हैं। अब महादेव मुस्कुराने लगे कि ये क्या बोल रहा है, बच्चे को समझाओ। उन्होंने कहा भोले बाबा अभी हम इंसानी रूप में हैं तो हम समझा नहीं सकते। अगर आपने कसम नहीं ले रखी होती या आपने ये प्रण नहीं ले रखा होता कि हम इंसानी रूप में मिलेंगे तो अभी तक तो। भोले बाबा ने कहा चलो कोई बात नहीं, जिसकी जैसी सोच है वो वैसा ही बोल रहा है। मैं आज सभी की बातों को सुनता रहूँगा, समझता रहूँगा, बर्दाश्त करता रहूँगा, लेकिन मिलूँगा ज़रूर। अब द्वारपाल को जब दिखा कि ये दोनों ज़िद्दी हैं, यहाँ से नहीं जाएंगे, तो उसने अंदर से बहुत सारे और अपने मित्र बुला लिए कि चलो चलो सारे जने आओ और इन दोनों को यहाँ से हटाओ, जगह खाली कराओ, महल के सामने भीड़ लग रही है जो कि गलत है। ऐसे में अगर कोई राक्षस अंदर प्रवेश कर गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे, समस्या हो जाएगी। राम जी की सुरक्षा की बात है, हम इसमें चूक नहीं कर सकते, भगाओ दोनों को।
अब भोले बाबा को और उनको काकभूषणी को, चले जाओ ऐसे, हटो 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 हटो। अब ये सारा खेल देख रहे हैं लल्ला राम जी, सब देख रहे हैं कि भोले बाबा द्वार के बाहर हैं और नई नई योजनाएं बनाई जा रही हैं और कमाल की योजना बना रहे हैं। और राम जी बार बार चिंतित हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं कि इन्हें क्यों रोका जा रहा है, मेरे तक क्यों नहीं आ रहे, मुझे प्रभु के दर्शन करने हैं। और बार बार वो जो द्वारपाल है रोक देता है। छोटे से लल्ला जो राम जी हैं पालने में लेटे लेटे बार बार ये चाह रहे हैं कि भोले बाबा को अंदर आने दो, मुझे देखना है उन्हें। लेकिन नहीं भाई, द्वारपाल अपनी नौकरी कर रहा है, राम जी की सुरक्षा की बात है, ऐसे कैसे किसी को अंदर आने दूंगा, नहीं आने दूंगा। अब होता क्या है कि ये उसी पेड़ के नीचे फिर से पहुंच गए दोनों। प्रभु क्या करें, उड़कर छत तोड़कर घुस जाए अंदर। भोले बाबा ने कहा एक बात बता, तेरे पास सच्ची में बिल्कुल भी दिमाग नहीं है। काकभूषणी ने कहा कि अरे प्रभु आप कैसी बात कर रहे हो, मेरे दिमाग के सहारे ही हम यहाँ तक आए हैं। भोले बाबा ने कहा ऐसा कौन इंसान करता है, कौन करता है कि अगर हमें किसी से मिलना है तो हम उसके घर की छत तोड़कर उससे मिलने जाएंगे, कौन करता है? अरे दरवाजे से जाने का कोई योजना नहीं बना सकता क्या? बिल्कुल ही दिमाग नहीं है, कैसे कैसे मित्र हैं मेरे। उन्होंने कहा भोले बाबा हम तो देखिए आपके छत्र छाया में ही जी रहे हैं, हम तो आपके पीछे पीछे चल रहे हैं, जो आप करोगे वो हम कर लेंगे, आपको ही नहीं अंदर जाने दे रहे। भोले बाबा ने कहा अच्छा अगर ये बात है तो अब मैं वो रूप बनाऊंगा जिसको देखने के बाद कोई भी मुझे लल्ला तक यानी राम जी तक जाने के लिए रोक नहीं पाएगा। उन्होंने कहा ऐसा कौन सा रूप बनाओगे आप? अब यहाँ भोले बाबा ने एक नई योजना बनाई कि हर किसी को अपने भविष्य को जानने की बहुत उत्सुकता रहती है कि जीवन में मेरे साथ क्या होगा, सफल कैसे होऊंगा, पैसा कितना आएगा, शादी कब होगी, घर परिवार कैसा रहेगा। मैं गलत कह रहा हूँ? अब काकभूषणी ने कहा कि प्रभु ये तो हर कोई जानना चाहता है, लेकिन हम राम जी से कैसे मिलेंगे? तो महादेव मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि अब मैं बनूंगा ज्योतिष और तू बनेगा मेरा चेला। उन्होंने कहा उसमें बनने की क्या ज़रूरत है भोले बाबा, मैं तो हूँ ही आपका चेला। उन्होंने कहा नहीं नहीं, तू लोगों को जाकर बता कि कोई हिमालय से पंडित जी आए हैं जो कि हाथ देखना जानते हैं और जिनका भी इन्होंने हाथ देखा है उसका जीवन सफल हो जाता है। भले ही उसके जीवन में कठिनाई हो, लेकिन अगर इन्होंने अपने हाथ में उसका हाथ रख लिया और उसे पढ़ना शुरू कर दिया तो रेखाएं बदल जाती हैं, दौर बदल जाते हैं, ग्रह नक्षत्र बदल जाते हैं। इतने कमाल के पंडित जी आ रहे हैं। तो ये काकभूषणी ने कहा कि भाई अच्छा ऐसे कोई पंडित जी आ रहे हैं, कौन है? लेकिन महादेव ने कहा अरे कैसा है, बिल्कुल तेरे पास दिमाग नहीं है, अरे मैं हूं। उन्होंने कहा नहीं हाँ वो तो आपने बाबा बिल्कुल ठीक कहा है कि अगर आपका किसी पर हाथ तो उसका जीवन सफल, लेकिन मुझे ये कहना किससे है? भोले बाबा ने कहा अरे मेरे साथ कोई और ही आ जाता ज़्यादा सही था, अभी तक तो मैं दर्शन करके लौट भी जाता। अरे लोगों को जाकर बता, अब मैं पीछे पीछे से आऊँगा, धीरे धीरे चलता हुआ लोगों को बता, और मैं थोड़ा सा वृद्ध और पंडित रूप ले लेता हूँ। ठीक है जी। अब काकभूषणी ने फटाफट से अपना दोबारा से गेटअप चेंज करा और भोले बाबा बन गए ज्योतिष और धीरे धीरे चल रहे हैं, ठीक है। और इसने जाकर गांव में सभी के सामने बोलना शुरू कर दिया, आपका गांव धन्य हो गया, आपका राज्य धन्य हो गया, हिमालय से पंडित जी आए हैं, अरे भोले पंडित जी आए हैं, भोले पंडित जी। अब सबने कहा भाई भोले पंडित जी कौन है? अरे ये वो पंडित जी हैं जो कि हिमालय तपस्या करते हैं, बहुत समय बाद आए हैं और हाथ देखना जानते हैं, और जिसकी भी इन्होंने जन्म पत्री, हाथ या मस्तिष्क पढ़ दिया उसका जीवन सफल हो जाता है। ये इतने कमाल के हैं कि बस क्या ही बताऊं। अब हर कोई भागा भागा आ रहा है, भोले जी भोले जी पहले मेरे बारे में बता दीजिए, भोले जी पहले मेरा जीवन बता दीजिए। अब भोले बाबा यहाँ थोड़े से कंफ्यूज, परेशान कि अरे ये क्या हो रहा है, यहाँ तो भीड़ लग गई, अब मैं महल तक कैसे पहुँचूंगा, ये क्या कर दिया काकभूषणी। उन्होंने इशारा करके बुलाया, इधर आ, ये क्या कर रहा है? उन्होंने कहा जैसा आपने कहा था वैसे ही कर रहा हूँ, सबको बता दिया। अरे तो यहाँ बताने के बजाय तू द्वार पे जाकर बताता ना, जो द्वारपाल भी सुनता, अंदर जो लोग हैं वो भी सुनते, राम जी के समक्ष जो लोग खड़े हैं, जो दासी खड़ी हैं वो सुनती, माता सुनती, पिता सुनते, तू गांव में जाकर बोल रहा है। अब क्या करूं भोले बाबा, अब क्या करूं क्या, अब महल की तरफ जा, और मैं धीरे धीरे महल की तरफ आ रहा हूँ। अब सब लोग इनके पीछे पीछे चल रहे हैं। अब भोले बाबा धीरे धीरे चल रहे हैं, सबकी तरफ देखते हुए मुस्कुराते हुए कि हाँ आपकी बारी आएगी, मैं भविष्य बताऊंगा बताऊंगा। लेकिन उन्हें तो भैया अभी सिर्फ और सिर्फ राम जी को देखना है। इनका सबका भविष्य तो वैसे ही बहुत बढ़िया होने वाला है। क्यों? क्योंकि साथ में महादेव चल रहे हैं और साक्षात महादेव के तुम साथ चल रही हो, ठीक है, तो तुम्हारा भविष्य तो सुधर गया, तुमने उन्हें देख लिया, उनकी आवाज़ सुन ली, वो जिस ज़मीन पर चल रहे हैं वो ज़मीन भी धन्य है। अब ये महल के द्वार पर आ गए काकभूषणी। द्वारपाल के तरफ पीठ कर कर क्या बोलते हैं, अरे भाई आप सभी धन्य हो गए, आपका राज्य धन्य हो गया, आपके लिए एक ये सुनहरा अवसर आ गया। क्यों? क्योंकि हिमालय से भोले पंडित जी नीचे आए हैं और ये जिसका भी एक बार मस्तिष्क देख लें, हाथ देख लें, जन्मपत्री देख लें, उसका जीवन सफल हो जाता है। अरे वो राजा बनता है, उस पर किसी तरह का कोई संकट नहीं आता। जैसे ही ये सब कुछ सुना द्वारपाल ने, और द्वारपाल को भी थोड़ा सा लगा कि अपने बारे में भी थोड़ा सा पता कर लिया जाए भाई, हैं मतलब। और मैं यहाँ पर आपको एक बात बता देता हूँ, देखिए बुरा मत मानिएगा, बहुत सारे लोग हैं जो कि वास्तव में हाथ पढ़ना, मस्तिष्क पढ़ना यानी फेस रीडिंग भी और जन्मपत्री देखना, सब कुछ उन्हें आता है। लेकिन मार्केट में कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें वास्तव में कुछ नहीं आता, बस तीन चार बातें आती हैं। और ये बात प्रूव हो गई थी। और ये क्यों, मैं और मेरा दोस्त ना, हम गुड़गांव आए हुए थे। थोड़ा कहानी से हटकर आपको एक बात बता रहा हूँ। तो गुड़गांव में एक ऐसे ही भाई साहब थे जो कि वास्तव में बता रहे थे।
और ठीक है, अब मेरे साथ जो मेरा दोस्त था उसने, नितिन भाई मेरे को एक बार अपना हाथ दिखाना है, मेरे को एक बार एक बार देखूं तो सही जीवन में। मैंने कहा भाई ऐसा है तू काम करेगा नहीं और तेरे हाथ में वो बता दें कि पैसा बहुत है तो कहाँ से आ जाएगा, कोई बरसेगा तो है नहीं। मैं ठीक है यार, विद्या मैंने हर किसी पे ये वाली नहीं होती। कह रहा क्या पता ये विद्वान हो। मैंने कहा होंगे विद्वान, मैं कब मना कर रहा हूँ, लेकिन एक काम कर चल। उन्होंने सबसे पहली क्या बात बताई, बचपन में गिरे थे। मैं समझ गया ओ हो हो ये दूसरे वाले हैं। अब मैं ध्यान से सुन रहा हूँ तो मेरा दोस्त क्या कहता है, हाँ हाँ बचपन में मैं गिरा था, हम्म, उसकी वजह से कुछ दिन स्कूल नहीं जा पाए थे। हाँ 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 सही बता रहे हो आप, आपके पास पैसा आता है लेकिन रुकता नहीं है। अब मैं ये बातें सुन रहा हूँ क्योंकि ये तो हर किसी के साथ हो रहा है और ये बहुत कॉमन सी बात है कि बचपन में गिरे थे, स्कूल नहीं गए थे। मैंने और सुन लेता हूँ थोड़ी सी देर। आप सबके लिए अच्छा करते हो लेकिन आपके लिए ज़्यादा अच्छा नहीं करते लोग। हाँ, अब मेरा दोस्त थोड़ा थोड़ा रोने भी लग रहा है, थोड़ा सा डिप्रेस भी हो रहा है। अब मैंने उसे कोनी दी, मैंने एक मिनट ओ जाग जा, तू कहाँ किस भावनाओं में बह रहा है। नहीं नहीं नितिन सुन रहा है। मैंने कहा हाँ सुन रहा हूँ और ज़्यादा सुन रहा हूँ। और मैं चुपचाप बैठा सुनता रहा। मैंने अपनी जेब से रुमाल निकाल के मुंह पे लगा लिया क्योंकि मुझे पता था किसी भी वक्त भाई हंसी निकल सकती है। एक और बात बोली, आप जिनसे प्यार करते हैं आपको वापसी में प्यार उतना नहीं मिल पाता। जो आप चाहते हो वो आपको मिल सकता है लेकिन आप उसके लिए प्रयत्न नहीं कर पा रहे। मैंने इसे अभी पता ही नहीं है कि इसे क्या चाहिए, प्रयत्न तो बाद में ही करेगा। आप आप कौन, आपके बारे में बता देता हूँ। मैंने कहा ना जी मुझे पूछना ही नहीं है, मुझे जानना ही नहीं है। और मैंने उनसे यही कहा कि जो है जी ठीक है और बाकी तो मेरे भोले संभाल लेंगे, मुझे नहीं जानना कि मेरे जीवन में आगे क्या। बाबा ठीक है इसे ही बताओ। उन्होंने और क्या बताया कि बेटा आने वाला वक्त तुम्हारे हिसाब से चलेगा लेकिन उसके लिए आपको कुछ काम करने पड़ेंगे। पहला तो आपको एक पूजा बताता हूँ, वो करवाइए घर पर, ठीक है। उसके बाद आप, मैंने कहा एक मिनट भाई साहब, अगर वो पूजा करवा लेते हैं जो आप बता रहे हो तो उसके बाद इसे कहीं नौकरी पे जाने की ज़रूरत है या? कह रहे आप कैसी बात कर रहे हो, बिना नौकरी के कैसे? मैंने पहले नौकरी कर लेता है, तनख्वाह आ जाए, फिर उसके बाद उन पैसों से वो कराएगा। क्योंकि देखिए समस्या इसके जीवन में आ रही है और खर्चा हो जाए मम्मी पापा का। <laughs> वो मुस्कुराए ज्योतिष जो थे, कह रहे बेटा बहुत सही बोल रहे हो। मैंने कहा जब ऐसे ही है जी। उन्होंने कहा मैं समझा नहीं। मैंने कहा अरे <laughs> मैंने मतलब देखिए जीवन में खुशियाँ इसके आनी है तो ये अभी पूजा पाठ कराए, नौकरी इसकी अभी लगी हुई है नहीं, पापा मम्मी से पैसे मांगेगा ना, तो भैया इसके जीवन में खुशियाँ लाने के लिए मम्मी पापा के पर्स को खाली क्यों कर रहे हो? पहले इसकी नौकरी लग जाने दो, पैसा आने दो, फिर पूजा करा लेगा, फिर और पैसा आ जाएगा, खुशियाँ आ जाएंगी, ऐसे ही है ना। उन्होंने कहा आप ज़रा बाहर जाकर खड़े हो जाइए। मैंने जी क्लास से बाहर क्यों निकाल ले, बैठे रहने दो।
बस मतलब मैं आपको एक और ये बता रहा हूँ, मैंने कहा ना कि हर किसी के साथ नहीं, लेकिन हाँ कुछ ऐसे भी मार्केट में हैं। और उन्होंने पता है एक कमाल की क्या बात बोली थी इसे, कि जब भी आप किसी के लिए अच्छा करना चाहते हो तो आपको पता ही नहीं होता कि वास्तव में वो कभी आपकी मदद वापस करेगा या नहीं करेगा। और ये तो कॉमन सी बात है, किसी को भी नहीं पता होती है। अब कोई ये बताने लगे कि आपके घर का गेट ब्लैक कलर का है, और सौ में से अस्सी लोगों के गेट ब्लैक ही कलर के होते हैं। क्यों? क्योंकि भैया एक तो धूप की वजह से भी और थोड़ा उसका गेटअप भी अच्छा आता है। अब पीला या सफ़ेद किसका होता है? चलो पीला तो कॉलोनी का हो जाता है, लेकिन सफ़ेद गेट कौन लगवाता है? और अगर लग भी गया तो वो घर की गेटअप से होता है, सौ में से चार पाँच। आपके घर में छत पर पंखा लग रहा है और क्या ज़मीन में लगाएंगे? हैं जी? आप गर्मियों में एसी चलाते हो? अरे नहीं, हम सर्दियों में चलाते हैं। आप पानी से नहाते हो? नहीं, बिल्कुल नहीं, हम लस्सी से नहाते हैं। खैर, मैंने आपको समझाने के लिए बताया कि मार्केट में ऐसा भी हो रहा है। मैं तो जी उस तरफ जाता ही नहीं हूँ, मैं बस ऐसे ही ठीक है, जो महादेव कर रहे हैं सब कुछ अच्छा कर रहे हैं। अब आ जाओ वापस से कहानी पर, थोड़ा सा भटक गए थे लेकिन कहानी पर ले आए। अब इन दोनों ने अपना गेटअप चेंज कर लिया और ज़ोर ज़ोर से इन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया काकभूषणी ने कि भैया इनसे बड़े कोई ज्योतिष पृथ्वी पर नहीं हैं, हिमालय से आए हैं साक्षात भोले जी। और भोले जी को आपने एक बार अपना हाथ दिखा दिया और उन्होंने आपके बारे में बता दिया तो आपके जीवन में से संकट दूर हो जाएगा। तभी एक दासी दौड़ी दौड़ी आई। द्वारपाल ने उससे कहा कि अरे तुम कहाँ जा रही हो? अरे सुना नहीं कितने बड़े पंडित जी आए हैं, एक मिनट मुझे इनसे बात करनी है। तो द्वारपाल ने कहा कि अरे लेकिन हम दोनों की नौकरी चली जाएगी, तू चुप रहे एक मिनट, मुझे बात करने दे। अब द्वारपाल को उन्होंने थोड़ा सा दूर करा और पूछा भोले बाबा से, आप वास्तव में हाथ देखना जानते हो? भोले बाबा ने हाँ करा। हमारे जो लल्ला आए हैं राजकुमार, उनका भविष्य भी बताओगे? हाँ हाँ। मन में उत्सुकता बढ़ रही है भोले बाबा के कि बिल्कुल सही जा रहे हैं हम, बिल्कुल सही जा रहे हैं। अच्छा ठीक है, आ, तो ये ये कौन है? काकभूषणी की तरफ उन्होंने हाथ करके पूछा। भोले बाबा ने उन्हें देखा, फिर मना कर दिया, कोई नहीं है। हैं? अब काकभूषणी भगा भगा आया। अब भोले बाबा से धीरे से उन्होंने क्या कहा, भोले बाबा अगर मेरे को नहीं लेके गए ना अंदर तो मैं भांडा फोड़ दूंगा, मैं सबको बता दूंगा तुम भोलेनाथ हो। अब भोले बाबा ने उसको देखा, क्या कर रहा है, जैसे तैसे मैं अंदर तक पहुंच रहा हूं, मतलब नहीं नहीं मुझे लेके जाओगे तो जाओगे, वरना मैं सबको चिल्ला चिल्ला के बता दूंगा ये भोलेनाथ हैं।
अब भोले बाबा ने सोचना शुरू कर दिया कि ये क्या है, मैं अच्छा खासा दर्शन करने जा रहा था, ये दासी लेकर जा रही थी, लेकिन उनकी शर्त थी कि कोई एक ही जा सकता है, दोनों जने नहीं जाएंगे। भोले बाबा कुछ बोलते इससे पहले काकभूषणी ने क्या कहा कि अरे सब कुछ पता तो मुझे ही है, मैं ही बताता हूँ, ये वृद्ध हो गए हैं ना, तो अब ये मतलब <laughs> उतना बोल नहीं पाते हैं, ठीक है, तो बस ये देखते हैं, हाथ देखते हैं और मैं इनके चेहरे को पढ़कर मैं बता देता हूँ कि हाँ इनका भविष्य कैसा है और उनके जीवन में सफलता है कैसी है। तो दासी ने क्या कहा, एक काम करो ना, फिर इनकी क्या ज़रूरत है, ये जो भोले पंडित जी हैं इनकी ज़रूरत नहीं है, फिर तुम चलो। अब जैसे ही वो चल दिए मुस्कुराते हुए, भोले बाबा ने उन्हें गुस्से में देखना शुरू करा कि अच्छा बच्चू, मेरे बिना प्रभु के दर्शन करेगा, बताऊं? वो रुक गए एकदम, अरे नहीं लेकिन मैं मैं अकेला नहीं नहीं कर सकता ना, मतलब इनकी ज़रूरत तो है, हाथ तो यही देखेंगे <laughs> हाथ तो यही देखेंगे और इनके चेहरे को पढ़कर मैं बोल देता हूँ, आ, आ, आप बुरा मत मानिए लेकिन जाना तो हम दोनों को ही पड़ेगा, हमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बस हम यूं गए और यूं आ गए, आपका द्वार ये जो है महल का, ये बंद होने से पहले हम तो बाहर भी आ जाएंगे। द्वारपाल ने कहा कि चलो ठीक है, जाने देता हूँ। दासी ने कहा कि पहले मैं एक बार जाकर मैया से पूछ आती हूँ, और लल्ला अगर जागे होंगे तभी आप देख पाएंगे, अगर सो रहे होंगे तो फिर बाद में आना। अब दासी गई, उनने जाकर पूछा, मैया ऐसे ऐसे एक आए हैं और उन्होंने बताया है कि अगर किसी को भी इन्होंने उसका भविष्य बताया तो जीवन में उसके सफलता आती है, वो राजा बनता है, समस्याएं हटती हैं और वो बहुत ज़्यादा विद्वान हैं, हिमालय से आए हैं हमारे लल्ला को देखने। अरे तो उन्हें बाहर क्यों रोका है, जल्दी लेकर आओ। अब पूरे राजमहल में सबको पता पड़ रहा है कि कोई विद्वान पंडित आ रहे हैं। विद्वान क्या, वो तो विद्वानों से भी ऊपर हैं। सारे विद्वानों को एक जगह घोल के आप कोई अगर विद्वान निकलेगा तो वो तो महादेव के पैर के नाखून के बराबर नहीं है। अब भोले बाबा मुस्कुरा रहे हैं और काकभूषणी धीरे धीरे क्या बोल रहे, बोले बाबा अब तो बस पहुंच गए। बाबा ने कहा बस पहुंच गए, थोड़ा सा और वक्त लग रहा है, बस देखना है एक बार। अब महादेव को आता देख राम जी भी प्रसन्न हो रहे हैं कि भोले बाबा कमाल हो गया, लोगों को मतलब पता ही नहीं चलने दिया कि उनके समक्ष, उनके साथ, उनके बीच में से कौन निकल कर जा रहा है। भोले बाबा प्रसन्न हैं। जैसे ही उन्होंने उस भवन में प्रवेश करा, उस बड़े से कमरे में प्रवेश करा, भव्य कमरे में जिसमें राम जी एक पालने में थे, ये मानो कि उसमें थोड़ी रोशनी सी बढ़ गई हो और मुस्कुराहट आ गई एकदम से राम जी के चेहरे पर। मैया ने देखा कि अरे लल्ला मुस्कुरा भी रहे हैं, <laughs> अरे वाह पंडित जी आप सही टाइम पर आए हैं, कौन है ज़रा आप मुझे विस्तार से बताएंगे। उन्होंने इशारा कर दिया कि अभी कोई बात मत करो।
मुझे पहले लल्ला को देखने दो, आइए आइए आइए। अब महादेव ने दोनों हाथ जोड़े और राम जी की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। राम जी पालने में बार बार पैर हिला रहे हैं कि फटाफट से मुझे भी भोले बाबा को देखना है, जल्दी से आए भोले बाबा, क्यों धीरे धीरे चल रहे हो, जल्दी से आओ। अब दोनों ही उत्सुक हैं, दोनों एक दूसरे को देखना चाह रहे हैं। और काकभूषणी को बार बार भोले बाबा थोड़ा सा पीछे कर देते हैं कि पहले मैं देखूंगा, चल पीछे थोड़ा मैं देख, अच्छा पीछे चल, मतलब अब वो भी बेचारा। लेकिन देखिए कितना भाग्यशाली है कि राम जी को महादेव के साथ वो देखने वाला है। अब महादेव ने जैसे ही देखा राम जी को पालने में, उन्होंने हाथ जोड़े और आंख बंद करी और फिर राम जी को गोदी में उठा लिया। और जैसे ही उन्होंने गोदी में उठाया वो ज़मीन पर बैठ गए। और भोले बाबा इतने प्रसन्न, इतने सुकून में, इतने मतलब वो किसी और ही दुनिया में चले गए। और वास्तव में भोले बाबा समाधि में चले गए। सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ बताएंगे, हाँ बताएंगे अभी, मतलब हाँ बताएंगे। अब काकभूषणी ने हल्का सा भोले बाबा को हिला, उठो, अरे समाधि में चले गए तुम, उठो। क्योंकि भोले बाबा अगर समाधि में चले गए तो कोई आइडिया नहीं लगा सकता कि ये कब वापस आएंगे। और भोले बाबा की जो पकड़ है, जो उन्होंने राम जी को पकड़ रखा है, और पूरे संसार की ताकत लगा लो वो पकड़ नहीं खुलती। फिर राम जी मुस्कुरा रहे हैं। मैया ने कहा पंडित जी बताइए ना हमारे लल्ला के बारे में थोड़ा सा कुछ बताइए ना पंडित जी। अब पंडित जी बताएं कैसे, पंडित जी तो समाधि में हैं। काकभूषणी बिल्कुल पास आया भोले बाबा के और भोले बाबा को गुलगुली सी करने की कोशिश करी किसी तरह से। वो तो समाधि में है, उन्हें क्या पता पड़ रहा है, इसे समझ नहीं आ रहा। <laughs> आ, ये कभी कभी ऐसे करते हैं, ये सोच रहे हैं ना ध्यान में है, इतना ज़्यादा प्यारा बच्चा है, इसके बारे में सारी बातें अभी पता लगाकर अभी बताने वाले हैं, अभी अभी सब कुछ इनके दिमाग में चल रहा है, <laughs> बताएंगे। भोले बाबा आ ही नहीं रहे बाहर। समाधि हो गई जी डेढ़ घंटे की, भीड़ लगनी शुरू हो गई। पूरे राज्य में सबको खबर हो गई कि वो जो पंडित जी आए हैं उनकी गोदी में लल्ला है और वो गोदी से नहीं उतार रहे और वो ध्यान में चले गए हैं। बड़े बड़े पंडित जी भी आए, कोई नहीं पहचान पा रहा कि ये दोनों जने कौन हैं। लेकिन राम जी को तो पता है कि मैं तो महादेव की गोदी में हूँ, समस्या तो कोई नहीं है। अब जब अलग अलग तरीके की बातें होनी शुरू हो गई, राक्षस प्रजाति को भी पता पड़ गया कि राम जी को किसी ने गोदी में उठा लिया और वो उन्हें वापस पालने में नहीं रख रहा है, तो वो भी चिंतित हैं, ऐसा कैसे हो गया, कौन आ गया, हम्म मतलब ये तो गड़बड़ हो रही है, हमारे आसपास ये कौन सी शक्ति आ गई है। अरे उन्हें नहीं पता कि सारी शक्तियों के पिताजी हैं ये। अब महादेव वापस नहीं आ रहे, तकरीबन छः सात घंटे हो गए, समस्या बढ़ गई। लल्ला लगातार मुस्कुरा रहे हैं और ये वक्त इनका बीच में खाने का भी था, सोने का भी था, लेकिन वो भी नहीं सो रहे, वो मुस्कुरा रहे हैं, लगातार मुस्कुरा रहे हैं कि भोले बाबा आज तो मज़ा ही आ रहा है, इतनी देर आपकी गोदी में मैं ऐसे झूल रहा हूँ, किसी क्या पालने में झूलूंगा। काकभूषणी बेचारा परेशान है कि बस थोड़ी देर में अब मेरे में लठिया बजने वाली है कि मैं ही लाया था और इन पे तो कोई असर होगा नहीं।
मैं कई जगह से सूझ जाऊंगा, नीला पड़ जाऊंगा, भोले बाबा जाग जाओ, भोले बाबा जाग जाओ, नहीं समझ आ रही। तो इन्होंने काकभूषणी ने राम जी की तरफ देखा दोनों हाथ जोड़कर और मन ही मन बोला, राम जी भोले बाबा को जगाओ वरना मेरे में डंडे पड़ जाएंगे, मैं बहुत कोशिश कर चुका हूँ। अरे इतनी पतली पतली नोकीली चीज़ थी, वो भी भोले बाबा को टच कर ली तो कुछ नहीं हो रहा है, बाबा को पता ही नहीं चल रहा है। राम जी कुछ करो ना। जैसे ही राम जी ने उनकी तरफ देखा तो उन्होंने एक तरह से चेहरा हिला दिया। अब काकभूषणी खुश कि राम जी ने सुन ली, अब भोले बाबा अपनी समाधि से बाहर आएंगे। तभी राम जी ने तेजी से पैर उठाकर ढप से मारा, भोले बाबा की एकदम आंख खुल गई। हाँ हाँ, अरे बहुत प्यारा लल्ला है। फिर उनके बारे में बताना शुरू करा, ये प्रभु हैं, ईश्वर हैं, ये लोगों की समस्याएं दूर कर देंगे, सिर्फ इनका नाम लेने से परेशानियां दूर हो जाएगी। और हाँ, कमाल की बात आपको ये बताऊं कि इनके प्रिय इनके साथ सदैव रहने वाले हैं। और हाँ, कुछ ही समय में एक ऋषि आएंगे जो इन्हें स्कूल लेकर जाएंगे, तो आप मना मत करना, ये ज़रूरी है इसके लिए, बच्चे के लिए। और हाँ, उसी वजह से शादी भी होगी। तभी मैया ने कहा कि अगर शादी की बात है तो एक काम करो ना, आपको तो पता ही है कि वो कौन है हमारी बहू रानी होने वाली, आप मुझे उसके बारे में बता दो, मैं अपनी होने वाली बहू को और अपने लल्ला को एक साथ ही कक्षा में भेजूंगी, एक साथ ही खिलाना पिलाना सब मैं कर लूँगी एक साथ ही। तो भोले बाबा ने कहा कि नहीं, वो सब वक्त के साथ होगा, फिलहाल आप मुझे आज्ञा दो, क्योंकि मेरे जीवन में सबसे अच्छा समय यही था। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। दोनों हाथ जोड़कर ओम बोला। कहा ऐसा भी जाता है कि जब महादेव ने वो ओम बोला था, ठीक है, उच्चारण किया था, तो जिसने भी सुना था उसकी कोई भी समस्या कभी से भी चली आ रही थी वो तुरंत दूर हो गई थी। किसी को सुनने की शक्ति नहीं है वो ठीक हो गया, जिसको देख नहीं सकता वो मतलब नेत्रहीन है उसे दिखना शुरू हो गया, जो चल नहीं सकता वो मतलब हर किसी की समस्या दूर होती चली गई थी। जितनी देर में महादेव ने ओम बोला, हर किसी को समस्या जो भी थी सब दूर हो गई थी। काकभूषणी बहुत खुश है कि डंडे नहीं पड़े हैं। महादेव ने उनकी तरफ मुस्कुराकर देखा और कहा कि चले हम दोनों। काकभूषणी ने कहा कि पंडित जी एक काम रह गया है। उन्होंने राम जी के पैर को छुआ, अपने माथे लगाया काकभूषणी ने, और कहा प्रभु अब चलिए, अब जीवन में इससे अच्छा समय मेरा भी कभी नहीं आएगा। महादेव और काकभूषणी दोनों वहां से चले गए। तो मैया ने जब ये सब सुना, मतलब आपको पता है ना कि पार्वती माँ को ये भोले बाबा सारी बात बता रहे थे, तो मैया ने कहा कि वैसे एक बात आपको मैं बता दूं, मेरे बिना ये होता नहीं। महादेव ने कहा अरे नहीं, तुमने शायद पूरी कहानी सही से नहीं सुनी, कथा को ध्यान से सुना करो पार्वती। उन्होंने कहा नहीं, मेरी बात ध्यान से सुनो, आपको तो द्वारपाल ने लौटा दिया था, आपने दोबारा कोशिश करी, दोबारा भगा दिया था, वो तो मैं थी जो मैं आपको बाहर से अंदर तक लाई हूं। महादेव ने कहा एक मिनट, मतलब वो जो दासी आई थी हमें राम जी तक। हाँ वो मैं ही थी, मेरे बगैर आपका काम बनता भी नहीं है। और आप मिलना चाहते हैं राम जी से, लल्ला को देखना मैं नहीं चाहती थी। मुझे भी तो मन था ना कि मैं एक बार लल्ला को देखूं, इसीलिए मैं दासी रूप में वहाँ बहुत पहले से थी। अब महादेव ने मुस्कुराकर कहा कि धन्य हो पार्वती, मैंने अपनी बात बता दी और मुझे पता ही नहीं चला कि मेरे इस खेल में, मेरे इस रचना में, मेरी इस लीला में तुम भी मेरे साथ थी और तुम्हारी वजह से ही संपन्न हो पाया। तो खैर आज की कहानी में इतना ही। आज की कहानी आपको कैसी लगी मुझे बताइएगा ज़रूर। अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और पहली बार आए हैं तो लिखिएगा आपका नाम, आपकी जगह और सबसे पहले हर हर महादेव, उसके बाद आपका कमेंट। और प्लीज़ सब्सक्राइब करा करो, आपके एक छोटे से प्रयास से हमें बहुत सपोर्ट मिल जाता है। So thank you so much for watching. मेरा नाम नितिन है, मुलाकात करूंगा आपसे एक अगली वीडियो में। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, धन्यवाद।